वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला FREE telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग Geography के प्रीवियस ईयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है, जो आपसे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पूछ सकता है, उन सबको कवर अप करेंगे। जैसे आप देख रहे हो, यहाँ पर मेकोंग रिवर से रिलेटेड ये क्वेश्चन आया था, जिसमें पूछा गया था कि इसका उद्गम यानी कि इसका सोर्स क्या है। सो यहाँ पर हम ना सिर्फ सोर्स के बारे में बात करेंगे, बल्कि हम ये भी देखेंगे कि ड्रेन आउट कहाँ होती है। हम ये भी देखेंगे कि कौन-कौन सी कंट्रीज से ये होकर जाती है। हम ये भी देखेंगे इसमें कि ये जो डेल्टा है मेकोंग रिवर का, ये कहाँ पर लोकेटेड है। इसके अलावा हम इसके बारे में ये भी देखेंगे कि एशिया में इस रिवर का कौन सा प्लेस है और दुनिया में इस रिवर का कौन सा प्लेस है। बहुत सारी चीज़ें, ये सिर्फ मैं आपको एक क्वेश्चन का एग्जाम्पल बता रहा हूँ। ऐसे जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग कवर अप करेंगे, हर एक क्वेश्चन में जहाँ ज़रूरी है वो सारी चीज़ें कवर अप करते हुए चलेंगे। अगर आप लोग ये पूरा वीडियो देखेंगे तो मुझे 100% यकीन है कि आप लोग चैनल सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल नहीं जाएंगे। और नोटिफिकेशन बेल का आइकन तो ज़रूर प्रेस करिएगा अगर आप लोग चैनल सब्सक्राइब करते हैं, ताकि नेक्स्ट जो वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो, बहरहाल अब शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। देखिए, यहाँ पर मेकोंग रिवर से रिलेटेड आपको दो स्टेटमेंट दिए गए थे और आपसे यहाँ पर पूछा गया था कि इसका जो उद्गम है, जो सोर्स है, वो क्या है आपका तिब्बत का पठार यानी कि तिब्बतिन प्लेट्यू। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है कि मेकोंग का डेल्टा जो है वो दक्षिणी कंबोडिया में स्थित है। अब अगर हम मेकोंग रिवर की बात करें, प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, आगे भी ये रिपीट हो सकता है किसी और तरीके से। ठीक है, सो सारे पहलू को हम यहाँ पर कवर अप करते हुए चलेंगे। देखिए, अगर हम बात करें मेकोंग डेल्टा की, तो मेकोंग डेल्टा जो है इसमें एक लार्ज पोर्शन आता है आपका साउथ वेस्टर्न वियतनाम का। किसका? साउथ वेस्ट वियतनाम, इसको आपको याद रखना है। दैट मीन्स कि जो साउथ कंबोडिया दे रखा है, ये यहाँ पर स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, अब इसके उद्गम की बात करें कि उद्गम कहाँ पर है, तो उद्गम जो इसका दिया हुआ है कि प्लेट्यू ऑफ तिब्बत, ये तो ठीक है, तिब्बत का पठार ये सही है। ठीक है, ये स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा करेक्ट है। अब ये ड्रेन आउट कहाँ पर होगी? ड्रेन आउट ये होती है आपकी साउथ चाइना सी में। टोटल कौन-कौन सी कंट्रीज से होकर ये पास होती है रिवर, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आगे ये पूछा जाएगा तो ये ज़रूर पूछा जाएगा कि कौन-कौन सी कंट्रीज से ये पास आउट होती है। तो चाइना तो इसमें रहेगा ही रहेगा। चाइना के बाद म्यांमार, म्यांमार के बाद की बात करें तो इसमें आ जाएगा आपका थाईलैंड। थाईलैंड के आगे हम बात करें तो लाओस, इसके बाद कंबोडिया, और कंबोडिया के बाद आ जाता है आपका वियतनाम। तो इन टोटल छः कंट्रीज से पास होती है ये रिवर, और ये कैसी एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है, ठीक है, जो कि एशिया, ईस्ट एशिया और साउथ, साउथ ईस्ट एशिया से होकर बहती है। अब यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट बात है कि मेकोंग जो है ये थर्ड लार्जेस्ट रिवर है एशिया की। कैसी है आपकी? Third largest in Asia. Asia में तीसरी सबसे लंबी रिवर है। पहली कौन सी है आपकी? यांगजी, जो कि चाइना की है, और दूसरी है इंडिया की गंगा। तीसरे नंबर आती है आपकी मेकोंग, जो कि छः देशों से होकर गुजरती है, China, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia और वियतनाम। ये सारी बातें आपको इसके बारे में याद रखनी है। अच्छा, एक चीज़ और याद रखिएगा, आपसे हो सकता है स्टेटमेंट वाइज पूछ लिया जाए कि जो इसका निचला बेसिन है वहाँ पर क्या एक चीज़ है कि वो जो निचला बेसिन है वहाँ पर मेनली जो पानी आता है वो कहाँ से आता है? रेनफॉल से, बारिश से आता है। इसीलिए वो जैसे सीज़न चेंज होता है तो वहाँ पर जो पानी है उसका लेवल भी फ्लक्चुएट होता है। ये चीज़ याद रखना है आपको। और ये मतलब इसमें अगर हम बात करें इस रिवर की, तो इस रिवर के पास में जो मेजर क्रॉप उगाई जाती है, फसल उगाई जाती है, वो कौन सी है आपकी? राइस की, ठीक है। ये सारी बातें आपको मेकोंग रिवर के बारे में याद रखनी है। अच्छा, यहाँ पर हम आंसर की बात कर लेते हैं, तो केवल एक यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो इसका आंसर होगा।
अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो studyforcivilservices के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। 8564880530 इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा 9696066089 इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपको एक तो ऑस्ट्रेलिया के प्रांत दे रखे हैं और उनकी राजधानी शहर के नाम दिए हुए हैं और आपसे पूछा गया है कि इनको आप यहाँ पर मैच कराइए, ठीक है। अब देखिए न्यू साउथ वेल्स की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। न्यू साउथ वेल्स की बात करेंगे तो न्यू साउथ वेल्स इसकी जो कैपिटल है वो कौन सी है आपकी? सिडनी, ठीक है। Just a second, New South Wales की कौन सी कैपिटल है आपकी? सिडनी है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें क्वींसलैंड की, तो क्वींसलैंड की कैपिटल कौन सी है आपकी? ब्रिस्बेन।
ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं ना तो उसमें ज़रूर ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। इसके बाद विक्टोरिया की बात करें, विक्टोरिया की कैपिटल कौन सी है? मेलबर्न। और अगर हम बात किसकी करें, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की, तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया इसकी कैपिटल कौन सी है आपकी? पर्थ है। अब ये तो बात हो गई, चलिए यहाँ पर हमने आंसर पता कर लिया कि भाई न्यू साउथ वेल्स की सिडनी है, क्वींसलैंड की ब्रिस्बेन है, विक्टोरिया की मेलबर्न है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की पर्थ है। यानी कि आंसर हमारा क्या होगा? टू वन फोर थ्री, इक्कीस तैतालीस, ये इसका कोड रहेगा। अब अगर मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछूँ कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना कि अगर हम ब्रिस्बेन की बात करें, हम सिडनी की बात करें और हम बात करें कैनबरा की, ठीक है, ब्रिस्बेन, सिडनी, कैनबरा और मेलबर्न, तो मुझे ये बताइएगा कि इसमें अगर हम जाते हैं नॉर्थ टू साउथ, ठीक है, तो कौन सी, कौन सा शहर जो है पहले आएगा, कौन सा बाद में आएगा, ये सीक्वेंस वाइज मुझे बताइएगा। हम ब्रिस्बेन, सिडनी, कैनबरा और मेलबर्न की बात कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे आप लोगों के आंसर का बेसब्री से इंतजार रहेगा और जो भी आंसर करेगा उसका नाम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर अनाउंस करूंगा। चलिए, अच्छा यहाँ पर आंसर हमारा क्या आया था? इक्कीस तैंतालीस, यानी कि ऑप्शन सी। चलो आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर एक तरफ आपको संगठन दिए हुए हैं और दूसरी तरफ दिया हुआ है उनके स्थापना वर्ष। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें ललित कला अकेडमी की, 1954 में इसको स्टेब्लिश किया गया था, सही है। संगीत नाटक अकेडमी की बात करें 1953, सही है। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की बात करें 1959, दिस इज आल्सो करेक्ट. सांस्कृतिक संस्थान और प्रशिक्षण केंद्र 1979, दिस इज आल्सो करेक्ट. यानी कि हमारा आंसर क्या होगा? वन टू थ्री फोर, ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है किसके बारे में कि कौन सा बाघ अभ्यारण्य है जो टाइगर रिजर्व है वो आपका मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है। मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है वो कौन सा टाइगर रिजर्व है? बांधवगढ़ है, कान्हा है, संजय डूबरी है और अमनगढ़ है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? अमनगढ़। अब अमनगढ़ की बात करें कहाँ पर लोकेटेड है? यूपी में। यूपी में स्पेसिफिकली अगर पूछा जाए तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में, तो वो है आपका बिजनौर। बिजनौर में ये लोकेटेड है, ठीक है। कौन से टाइगर रिजर्व के बिल्कुल पड़ोस में है, उससे चिपका हुआ है, तो वो है आपका कॉर्बेट। कॉर्बेट टाइगर रिजर्व से लगा हुआ है अमनगढ़, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट है अमनगढ़, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है और आगे भी संभावनाएं हैं कि आपसे पूछा जाए। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोयला आधारित बिजली संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है। अब ये डल्ली पाली है, दादरी है, सिंगरौली है, विंध्याचल है, ठीक है। ये चार आपको यहाँ पर दिए हुए, नीचे ये कूट दे रखा है कि एक तीन दो तीन इस तरीके से, तो एक एक करके सबको यहाँ पर देखते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं विंध्याचल वाले की। तो विंध्याचल का ये थर्मल पावर स्टेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि विंध्याचल का जो थर्मल पावर स्टेशन है ये लार्जेस्ट पावर स्टेशन है इंडिया का, ठीक है, इंडिया का लार्जेस्ट, इसीलिए एग्जामिनेशन में ये हमेशा पूछा जाता है। और अगर हम बात करें कि वर्ल्ड में इसका प्लेस किया है तो दुनिया में नाइन्थ सबसे बड़ा जो कोल फायर्ड पावर स्टेशन है वो है आपका विंध्याचल का। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पावर स्टेशन है और दुनिया में इसका प्लेस कौन सा है? नवा प्लेस है। ये आपको याद रखना है। है कहाँ पर ये? तो ये पड़ता है आपका एमपी यानी कि मध्य प्रदेश के सिंगरौली में पड़ता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके अलावा एनटीपीसी के द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। चलो इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी? दादरी की। तो दादरी आपका एनटीपीसी दादरी, इसके नाम से आपने एग्जैक्टली सुना होगा, सिर्फ दादरी ना सुना हो सकता है बट एनटीपीसी दादरी ज़रूर सुना होगा। उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। कहाँ पर है आपका? गौतम बुद्ध नगर में। और गाज़ियाबाद से बात करें तो पास में ही है गाज़ियाबाद के, और 9 किलोमीटर दूर है कहाँ से? दादरी से। तो ये तो आपका यूपी में लोकेटेड है। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं सिंगरौली की। सिंगरौली का नाम सुनते ही आपको एकदम से याद आया होगा, शक्तिनगर की बात कर रहे हैं हम लोग, और हम बात कर रहे हैं सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट की, ठीक है, which is in Uttar Pradesh, ठीक है। अच्छा, सोनभद्र कितने और राज्यों से अपनी सीमा साझा करता है, ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा। और इस पावर स्टेशन की बात करें तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये जो पावर स्टेशन है ये पहला पावर प्लांट था एनटीपीसी का, इसलिए इसके बारे में और ज़्यादा पूछा जाता है। एनटीपीसी के द्वारा लगाए गए जो इस्टेब्लिश किए गए पावर प्लांट थे उसमें ये फर्स्ट था, पहला पावर प्लांट था, ये चीज़ याद रखना है। कोयले की बात करें तो कोयला यहाँ पर कहाँ से आता है? तो कोयला यहाँ पर आता है आपका जयंत और जो बीना माइंस है, ठीक है, जयंत और कहीं अपने माइक्रो नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। जयंत और बीना माइन से यहाँ पर कोयला आता है। और पानी की बात करें तो पानी आता है आपका रिहंद रिजर्वायर से। ये चीज़ें आपको इसके बारे में याद रखनी है। अच्छा, कौन कौन से स्टेट हैं जो इससे बेनिफिट उठाते हैं, ठीक है, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। सिंगरौली की बात कर रहे हैं हम लोग, कौन कौन से स्टेट है जिससे जिनको फ़ायदा होता है यहाँ से, मतलब इस पावर स्टेशन जो भी पावर जनरेट होती है तो वो आपका उत्तर प्रदेश को इससे फ़ायदा होता है, उत्तराखंड को फ़ायदा होता है, राजस्थान को होता है, पंजाब को होता है, इसके अलावा हरियाणा को इससे फ़ायदा होता है, हिमाचल प्रदेश को फ़ायदा होता है, बाकी दिल्ली, चंडीगढ़, ये जो यूनियन टेरिटरी है और जे एंड के, यहाँ सब में फ़ायदा होता है, ठीक है। तो बेसिकली आपको सिंगरौली के बारे में ये तो पता चल ही गया, लोकेटेड कहाँ पर है, एनटीपीसी का पहला पावर प्रोजेक्ट है, बीना और जयंत माइंस से यहाँ पर कोयला मिलता है और रिहंद रिजर्वायर से यहाँ पर क्या मिलता है, पानी मिलता है। तो ये दो हो गए आपके जो कि उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। तो आंसर हमारा क्या होगा, केवल दो और तीन। बाकी हम बात करें किसकी, डल्ली पाली की। अब ये जो डारली पाली या फिर डल्ली पाली जो भी समझ लीजिए, डारली पाली की पावर स्टेशन की बात करें तो ये आपका कहाँ पर है? ये है आपका सुंदरगढ़ में, जो कि है आपका उड़ीसा में, ठीक है? सुंदरगढ़, उड़ीसा, यहाँ पर ये लोकेटेड है। अब ये क्यों इम्पोर्टेंट है, मतलब इसके बारे में क्यों इतना पूछा जाता है? तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है कि इसमें जो पानी का सोर्स है वो कौन सा है आपका? हीराकुंड डैम। हीराकुंड डैम के लिए रिजर्वायर कह लीजिए, तो हीराकुंड रिजर्वायर से यहाँ पर पानी प्रोवाइड किया जाता है, इसलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बारे में एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। और बाकी तो मुझे नहीं लगता कुछ और इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, ये आप बस याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। आंसर हमारा वही टू एंड थ्री रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से देश जो हैं वो बाल्टिक सागर के तट पर लोकेटेड हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हम बात करें किसकी, बाल्टिक सी की, तो बाल्टिक सी को अगर आप देखोगे मैप में तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि जो नॉर्वे है, नॉर्वे जो है वो स्वीडन के वेस्ट में पड़ता है। मतलब इधर अगर ये स्वीडन है तो स्वीडन के इधर साइड में यहाँ पड़ेगा आपका नॉर्वे, इधर पड़ेगा स्वीडन, इधर पड़ेगा नॉर्वे। और बाल्टिक ओशन कहाँ है? यहाँ पर ये बाल्टिक ओशन है। सो बाल्टिक ओशन से बिल्कुल भी बॉर्डर शेयर नहीं करता है Norway. That is why answer हमारा क्या होगा, ऑप्शन डी। बाकी अगर हम बात करें तो कौन-कौन से देश हैं जो बाल्टिक से अपना मतलब सीमा साझा करते हैं, तो इसमें एक तो हो गया आपका स्वीडन। स्वीडन के अलावा कौन सा आ जाएगा आपका फिनलैंड। फिनलैंड भी अपना बॉर्डर यहाँ पर शेयर करता है, ठीक है। फिनलैंड के अलावा अगर हम बात करें तो इसमें आपका आ जाएगा रशिया, ठीक है। रशिया को भी आपको याद रखना है, रशिया भी बॉर्डर शेयर करता है। रशिया के अलावा एस्टोनिया, एस्टोनिया अपना बॉर्डर शेयर करता है। एस्टोनिया के अलावा आपका लातविया, लातविया के अलावा लिथुआनिया, लिथुआनिया, इसके अलावा अगर हम बात करें तो फिर आपका आ जाएगा पोलैंड, ठीक है। पोलैंड भी अपनी सीमा साझा करता है बाल्टिक ओशियन से। सो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको इसके बारे में याद रखनी है, ठीक है। ये कुछ कंट्रीज हैं। अच्छा, मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा, अगर हम बात करें नॉर्वे की, स्वीडन की, फिनलैंड की, रशिया तो रहने दीजिए, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, ठीक है, इन कंट्रीज़ की कैपिटल क्या है ये कमेंट सेक्शन में ज़रा बताइएगा, ठीक है। जो भी बताएगा उसका नाम तो मैं ज़रूर अनाउंस करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि गाय और मतलब ये पशु दे रखे हैं, उनकी नस्ल दे रखी है, आपको यहाँ पर बताना है कि सुमेलित कौन सी नहीं है। तो सबसे पहले गाय की बात करें तो देवनी इसकी एक नस्ल है, सही है। बकरी की बात करें बरबरी इसकी नकल है, नस्ल है, सही है। भैंस की भदावरी इसकी नस्ल है, सही है। भेड़ की गिर नहीं है, ठीक है। आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन डी। तो ये बताइएगा गिर जो है वो किसकी नस्ल है, कौन से पशु की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि हिमालय में त्रिशूल शिखर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन जो है वो सही है? पहला यह उत्तराखंड के बागेश्वर ज़िले में स्थित है। दूसरा यहाँ पर स्टेटमेंट है कि यह चोटी 7500 मीटर से भी अधिक ऊँची है। तो पहले स्टेटमेंट की बात करें, पहला स्टेटमेंट तो इसके बारे में एकदम सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये जो है आपका उत्तराखंड के बागेश्वर ज़िले में स्थित है। और दूसरा जो स्टेटमेंट यहाँ पर दिया हुआ है, ये स्टेटमेंट यहाँ पर इसके बारे में सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? ठीक है, इसके बारे में अगर हम देखें तो दूसरे स्टेटमेंट में दे रखा है पिछहत्तर सौ मीटर से ज़्यादा इसकी हाइट है, जबकि ये है आपकी इकहत्तर सौ बीस मीटर के आसपास इसकी हाइट। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर और याद रखनी है कि जब हम त्रिशूल शिखर की बात करते हैं तो ये एक ग्रुप ऑफ पीक्स हैं, मतलब कि तीन इसके अंदर पीक हैं जिनको कंबाइंड रूप से त्रिशूल शिखर बोला जाता है। इसमें त्रिशूल वन है, त्रिशूल टू है, त्रिशूल थ्री है। इसमें जो त्रिशूल वन है ये सबसे ज़्यादा हाइट की है, जिसकी हाइट कितनी है इकहत्तर सौ बीस मीटर। सबसे पहले इसी पर चढ़ाई करी गई थी 1907 में। वैसे ये नहीं पूछा जाएगा बट फिर भी जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, ठीक है। और त्रिशूल शिखर जो है ये, या फिर त्रिशूल समूह की बात करें तो नंदा देवी के पश्चिम दक्षिण पश्चिम में लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर नंदा देवी अभ्यारण्य को घेरने वाली चोटियों के घेरे के रूप में ये उसका निर्माण करता है, ठीक है। या फिर ये नंदा देवी अभ्यारण्य को घेरती हैं इसकी चोटियां, ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलिए फिर इसका देखें तो आंसर क्या होगा हमारा, केवल एक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। यहाँ पर पूछा गया है आपसे पार्वती अर्गा के बारे में, जो कि एक रामसर साइट जिसको डिक्लेयर करा गया था, कौन से साल में करा गया था ये कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा। बाकी अगर हम बात करें पार्वती अर्गा की तो ये दिया हुआ है कि पहला स्टेटमेंट कि उत्तर प्रदेश के गोंडा में स्थित है, ठीक है, जो कि यहाँ पर एकदम सही स्टेटमेंट है। दूसरा है ये एक जो है वो एक पक्षी अभ्यारण्य है, यानी कि बर्ड सेंचुरी है। सो ये जो बर्ड सेंचुरी वाली बात है ये भी इसके बारे में कैसी है हमारी, सही है। सो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन सी, ठीक है, यानी कि बोथ वन एंड टू। अब अगर हम बात करें पार्वती अर्गा के बारे में कुछ और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं तो आपको ये याद रखना है कि पार्वती अर्गा ये अगर और स्पेसिफिकली बात करें कि गोंडा डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर, तो मनकापुर नवाबगंज रोड पर ये लोकेटेड है। और एक चीज़ के बारे में और याद रखना है कि ये जो है एक परमानेंट फ्रेश वाटर, ताज़े पानी की ये सेंचुरी है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। और ये जो है इसमें दो ऑक्सबो लेक इसका निर्माण कर रहे हैं, दो ऑक्सबो लेक हैं। अच्छा, ऑक्सबो लेक क्या होती है ये कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग, ठीक है। एक सिंपल लाइन में बताइएगा या फिर एक दो लाइन में जितना भी आप डिस्क्राइब कर पाएँ ऑक्सबो लेक क्या होती है, ये कमेंट सेक्शन में बताना है। चलो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
और ये आज के हमारे इस वाले वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर पूछा गया 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र इसकी स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो सही आंसर क्या आएगा आपका? पौंडीचेरी। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए और प्रीवियस वीडियोस को ज़रूर देखिए। Thank you so much.